Prakash tarot card reader का आप सभी को बहुत बहुत नमस्कार। अगर आप नए हैं मेरे इस यूट्यूब चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने कमेंट्स, आइडिया, सजेशंस हमेशा देते रहें। नमस्कार दोस्तों, Prakash tarot card reader का बहुत बहुत नमस्कार। ये जो रीडिंग आप देख रहे हैं ये है पाकिस्तान के नए प्रधानमंत्री shahbaz sharif के लिए। shahbaz sharif कितनी शराफत दिखाने वाले हैं ये चेक किया है मैंने इस रीडिंग से। वो कितनी शराफत के साथ रहेंगे नए आर्मी चीफ के साथ और हिंदुस्तान के साथ। तो चलिए देखते हैं क्या कहते हैं उनके कार्ड्स। प्रेजेंट ये शो करता है कि अभी सबसे पहली उनकी प्रायोरिटी है पैसे की उगाही करना, वसूली, यानी कटोरा लेके जाना और पैसे मांगना कि भैया पैसे दे दो, देश चलाने के लिए थोड़ा पैसे चाहिए, नहीं तो श्रीलंका की तरह हालत हो जाएगी। तो सबसे पहले तो पैसा मांगने का जोड़ तोड़ करने वाले हैं ये। दूसरा, जून तक इनको, इनका जो कुनबा है उसको इकट्ठा रखने में ही इनके पसीने छूटने वाले हैं। इनका कुनबा यानी जो रेनबो कोalition है, अपोजिशन पार्टीज़ ने साथ मिलके जो सरकार बनाई है, तो उन सबको इकट्ठा करना, सबको खुश रखना, उसमें इनका टाइम ज़्यादा जाने वाला है। और साल 2022 का सेकेंड हाफ, जुलाई टू दिसंबर, जिस तरह का एक कार्ड है, ये कुछ गलत डिसीजंस ले सकते हैं। अब किस तरह के मेजर चैलेंजेस फेस करने पड़ेंगे इनको, ये देखिए। फूल कार्ड यानी रिस्क, केयरलेसनेस, रिस्क। और मैंने पहले भी बताया है कि सेकंड हाफ में मेरे पुराने कुछ वीडियोस हैं इंडिया पाकिस्तान रिलेशनशिप के ऊपर, उसको मैं डिस्क्रिप्शन एरिया में उसका लिंक दे दूंगा, आप वो देख सकते हैं कि सेकंड हाफ में इंडिया पाकिस्तान की जो रिलेशनशिप है वो कहीं ना कहीं तकलीफ़ दे दिखती है। यहाँ तक कि एक छोटा मोटा बैटल या वॉर भी रूल आउट नहीं किया जा सकता, हो सकता है। तो कुछ एडवेंचरिज्म हो सकता है पाकिस्तान की तरफ से, बस वही इनको उनके लिए एक मेजर चैलेंज रहेगा। फिर इनकी जो रिलेशनशिप है बाजवा के साथ वो कैसे रहने वाली है। अब ये बाजवा के बारे में क्या ओपिनियन रखते हैं, तो ये कार्ड आया है। अब अगेन पेंटिकल्स कार्ड यानी खाऊ आदमी, वो जानते हैं कि हाँ इसको पैसे से इसको कंट्रोल में रखा जा सकता है, ये खाऊ आदमी है। फिर जून तक इनकी रिलेशनशिप कैसे रहेगी बाजवा के साथ? तो जिस तरह का ये कार्ड आया है कहीं ना कहीं ठसन रहेगी दोनों में जून तक। बाजवा और shahbaz sharif दोनों में बहुत ज़्यादा बन नहीं सक पाएगी, लेकिन हाँ जून के बाद ये जो कार्ड है कहीं ना कहीं दोनों की रिलेशनशिप में इम्प्रूवमेंट आएगी जून के बाद। तब तक कुछ ना कुछ थोड़े से उनके आपस में ठसन रहेगी। फिर मोदी जी के साथ, मोदी जी के बारे में यस एम्प्रेस कार्ड आया है, ग्रोथ ओरिएंटेड पर्सन, और जिस तरह ये एम्प्रेस अपनी जगह पे बैठी है स्ट्रांगली, तो वो जानते हैं कि हाँ मोदी एक बहुत ही स्ट्रांग लीडर है। लेकिन कैसी रहेगी ये देखिए, जिस तरह के दो कार्ड्स आए हैं साफ साफ मालूम पड़ता है कि जून तक इंडिया पाकिस्तान के रिलेशन बहुत अच्छे नहीं होने वाले और shahbaz sharif पूरी कोशिश करेंगे इंडिया और पाकिस्तान के बीच ट्रेड चालू हो जाए। shahbaz sharif की सबसे पहली कोशिश यही रहेगी कि इंडिया पाकिस्तान के बीच ट्रेड चालू हो जाए फिर से, क्योंकि ये भी पेंटिकल्स का कार्ड है। अब देखते हैं क्या होता है, किस तरीके से होता है। लेकिन हाँ, shahbaz sharif का जो आने वाला साल है काफ़ी चैलेंजिंग रहेगा, इतना आसान नहीं है। वो बोलते हैं ना, कांटों का ताज पहन लिया उन्होंने, इमरान खान को तो हटा दिया और खुद अपने सर पे कांटों का ताज पहन लिया। देखते हैं कैसे चलता है इनका, लेकिन हाँ बहुत अच्छा नहीं है साल इनका।